हेलो दोस्तों welcome back to the new video and in this video we are going to talk about your admission cancellation process. यानी कि एसीपीसी ने आपको मान लीजिए कि कोई कॉलेज अलॉट की है और उस कॉलेज में आपको नहीं जाना है तो एसीपीसी ने बहुत ही ये सुंदर प्रोसेस रखी है, बहुत ही अच्छी मतलब ये किया है कि आप अपना ADMISSION है वो विड्रॉल कर सकते हो और आप अपना ADMISSION वापस ले सकते हो। यानी कि इसी वजह से मतलब राउंड टू के अंदर ये सारी सीट्स खाली हो जाए और दूसरे जो एलिजिबल कैंडिडेट्स है वो आपकी सीट के ऊपर राउंड टू के अंदर ये जो आपने सीट में ADMISSION कैंसिल किया है उसके ऊपर ADMISSION ले पाए। तो इसके लिए एसीपीसी ने टाइम दिया था from the second September to the ninth of September and आज हो रही है नाइन्थ ऑफ़ सितंबर, यानी कि आपका लास्ट डे होने वाला है आपकी ADMISSION CANCELLATION, आपका जो ADMISSION विड्रॉल करने का प्रोसेस है उसके लिए। आज के बाद यानी कि आज रात 12 बजे से you are not able to withdrawal your application, यानी कि आज रात से आप अपना ADMISSION कैंसिल नहीं करवा सकते हो। आपको जो ही जो भी कॉलेज में मिला है उसमें आप रिपोर्टिंग करना चाहो तो रिपोर्टिंग कर सकते हो। आप इसमें token fee, already token fee का तो प्रोसेस खत्म हो चुका है, बट अगर आपने टोकन फी पे कर दी है तो फिर अगर आप कॉलेज में जाना चाहते हो तो आप जा सकते हो। अगर अदरवाइज राउंड टू में जाना चाह रहे हो तो फिर रिपोर्टिंग करने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है। बट यहाँ पे मैं रिमाइंड करना ये चाहूँगा कि ADMISSION कैंसिल बहुत ही रेयर केस में करना और बहुत ही ये ज़रूरी हो तभी ADMISSION कैंसिल करना, क्योंकि यहाँ पे आपकी कॉलेज बहुत ही डिफिकल्टी के साथ आपको अलॉट की जाती है। मतलब इतना सारा कंपटीशन होता है टॉप की कॉलेज और टीयर टू लेवल की कॉलेज में, तो अगर आप इस कॉलेज में अपना ADMISSION कैंसिल करवा करते हो तो फिर it is going to be really bit little bit difficult for you because यहाँ पे आपके नीचे काफ़ी सारे there are thousands of students are there waiting for their seats on your seat, यानी कि आपकी वो सीट ऊपर जो सीट के ऊपर आप अपना ADMISSION कैंसिल करते हो उसके ऊपर there are so many students waiting for their turn कि वो उस सीट के ऊपर अपना ADMISSION ले पाए। तो बहुत ही सोच विचार करके अपना ADMISSION कैंसिल करना। आज भी अभी भी रात 12 बजे तक आपके पास ये टाइम रहेगा कि आप अपना ADMISSION कैंसिल करवा सकते हो। अगर बहुत कंफ्यूजन हो रहा है तो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट में लिख सकते हो, मैं डेफिनेटली 110% आपको ट्राई करूंगा आंसर करने की, बट बहुत ही सोच विचार करने के बाद आप अपना ADMISSION कैंसिल करना। इसके बाद आपके पास राउंड टू ऑफलाइन प्रोसेस जैसे दो ऑप्शन बचते हैं और इसके अलावा भी आपके पास कॉलेज में डायरेक्ट ADMISSION की बचता है, यानी कि कॉलेज की वेबसाइट पे जाके जो भी ADMISSION फॉर्म रहता है वो ADMISSION फॉर्म फिल करके जो भी ADMISSION फ़ी होती है वो ADMISSION फ़ी करने के बाद आप अपना एप्लीकेशन वहां पे रख सकते हो, जमा करवा सकते हो। और उसके बाद कॉलेज का एक लिस्ट निकलेगा मेरिट लिस्ट के, जिसके अंदर अगर आप एलिजिबल होते हो तो फिर आप यहाँ पे अपना ADMISSION डायरेक्टली उस कॉलेज में करा सकते हो। यानी कि अगर आपने एसीपीसी का मिला हुआ ADMISSION यहाँ पे कैंसिल करा लिया तो यहाँ पे मैंने सारे आपके टेस्ट केसेस है, मतलब कौन कौन से ऐसे केसेस है कि जो आप अपना ADMISSION कैंसिल करवाने के बाद लागू कर सकते हो, कौन से केसेस आप फॉलो कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे आपको ये सब कुछ समझाया, ठीक है। अगर आपको अभी भी इसमें समझ नहीं आ रहा है then you are most welcome, मतलब आप मुझे नीचे इंस्टा में भी, मैंने यहाँ पे इंस्टा की लिंक दे रखी है, आप वहाँ पे भी मुझे डीएम कर सकते हो। बट अभी इंस्टा में इतना कुछ ज़्यादा टाइम नहीं मिलता है, तो I would recommend कि अभी आप नीचे कमेंट करो तो काफ़ी बेटर रहेगा, क्योंकि अब काफ़ी सारे दूसरे स्टूडेंट्स भी आपकी कमेंट के ऊपर रिप्लाई कर रहे हैं, आपको हेल्प कर रहे हैं ऑन बिहाफ ऑफ मी। तो थैंक यू वेरी मच जो लोग इस तरह से हेल्प करते हैं उसके लिए, ठीक है। सो डेफिनेटली अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो, और अदरवाइज अगर आप श्योर हो कि एडमिशन कैंसिल ही करवाना है तो फिर आज लास्ट डेट है, डेडलाइन है आज, आज रात 12 बजे से आप यहाँ पे अपना एडमिशन कैंसिल नहीं करवा सकते। तो बहुत ही सोच विचार करके कोई भी एक कदम उठाना। ऑलराइट, तो थैंक यू वेरी मच दोस्तों watching this video. If you have any doubts then ask me in the comment section. Thank you, bye bye.